हेलो एवरीवन, फ्रेंड्स, आज है 18 फेब 2021 और हम आज की इस वीडियो में 18 फेब 2021 के Current Affairs के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स जैसे कि रेलवे, एसएससी, बैंक आदि के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। जो भी फ्रेंड्स इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को वीडियो को शेयर करें। शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है रश्मि सामंत, जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पुडुचेरी के उपराज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन को। एक बात और फ्रेंड्स, पहले वहां की उपराज्यपाल डॉक्टर किरण बेदी थी, अब उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, तो वहां की राज्यपाल अब डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल एम रामा जोइस का निधन हुआ है? तो फ्रेंड्स, ये बिहार के पूर्व राज्यपाल थे जिनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ कंचौथ त्योहार मनाया गया है? तो फ्रेंड्स, ये त्योहार हाल ही में जम्मू कश्मीर में मनाया गया है और यह त्योहार चिनाब घाटी में मनाया गया है, जो कि प्राचीन नाग संस्कृति का प्रतीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन कश्मीर की पहली महिला पावर लिफ्टर बनी है? तो इसका सही आंसर है साइमा उबैद, जो कि कश्मीर की पहली महिला पावर लिफ्टर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने देश के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की नींव रखी है? तो फ्रेंड्स, वो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने देश के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की नींव रखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष यूएनसीडीएफ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है प्रीति सिन्हा। फ्रेंड्स, यूएनसीडीएफ का नेम है United Nations Capital Development Fund. Friends, Preeti Sinha Judith Carl की जगह लेंगी। फ्रेंड्स, इस संगठन का कार्य होता है देशों को उनकी अर्थव्यवस्था के विकास में पूंजीगत सहायता, अनुदान और ऋण के माध्यम से कराना। इसकी स्थापना सन 1906 में हुई और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, century life time service award 2020 किसने जीता है? तो इसका सही आंसर है एस थियोडोर भास्करन ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? इसका सही आंसर है फैफ डुप्लेसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैसकॉम टेक्नोलॉजी एवं लीडरशिप फोरम को किसके द्वारा संबोधित किया गया है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा संबोधित किया गया है। So friends, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.